1-1-2014 को stock price थी और index था 1-1-2020 को stock price थी और index था 23 March 2020 को जब Nifty lowest point पर था तब stock price थी और index था और current price है और index है यही figures चार्ट में देखते हैं अगर हमें Nifty के मुकाबले बहुत ज्यादा कमाई करनी है तो हमारे stock में 4 बाते होनी चाहिए एक, लंबी एउदी में share price बढ़ती रहनी चाहिए दो, जब market में बड़ी गिरावट आती है तो हमारा stock ज्यादा नहीं गिरना चाहिए Nifty के मुकाबले तीन, जैसे ही market recover होती है हमारा stock तेजी से recover भी करना चाहिए Nifty के मुकाबले चाहर, हमारा share अपने sector का top share होना चाहिए इस वीडियो में हम देखेंगे के हमारा share Nifty से better है या नहीं यानि की पहले तीन points इस वीडियो में देखे जाएंगे अगर आपको sector का top share चुनना है तो उस वीडियो की link description में दी गई है 1-1-2014 को 1 लाग रुपए इस share में इन्वेस्ट किये 6 साल बात 1 जानिवरी 2020 को इस share में इन्वेस्ट किये हूँ 1 लाग रुपए हो गए मार्च में इस investment की value हो गई और current share investment की value है 1-1-2014 के दिन 1 लाग रुपए Nifty 50 shares में इन्वेस्ट किये 6 साल बाद 1-1-2020 के दिन Nifty 50 में इन्वेस्ट किये हुए 1 लाग रुपे हो गए मार्च 2020 में इस इन्वेस्टमेंट की वेल्यू हो गई और करण Nifty 50 इन्वेस्टमेंट की वेल्यू है Nifty में एप्रिसेशन जदा हुआ है इसलिए 1 पॉइंट Nifty ने जीत लिया है 2 पॉइंट शेर में जीता 3 पॉइंट शेर में जीता Overall शेर जीता यही एक लाग रुपए की अगर हमने 8% इंट्रेस से फिक्स डिपोजिट की होती तो आज उसकी वेल्यू हो गई होती FD के 8% के मुकाबले Nifty ने कितने परसंटेज का रिटन दिया यह शेर ने कितने परसंटेज का रिटन दिया Winner है आज अगर किसी को एक लाग रुपीज इंवेस्ट करने है तो वो क्या करे यह स्टोक में इंवेस्ट करे Nifty Fifty Stocks में इंवेस्ट करे या FD में इंवेस्ट करे यह शेर के और Nifty के Annualized Return Percentage हमने देखे है वही रिटन परसंटेज अगर भविश में भी कंटिन्यू होंगे तो एक साल के बाद क्या होगा परसंटेज यही रिटनास यही रिटनास